हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग सभी को, और एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने DainikStudyPoint YouTube channel में। और देखिए आज एक बार फिर एक वीडियो लेकर आए हैं और इस वीडियो में ना देखिए इस वीडियो में हरियाणा Gk के कठिन प्रश्न रहेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, अगर आप Haryana Police, Gram Schive, female supervisor, staff nurse या फिर किसी और अन्य एग्जाम की तैयारी करते हैं तो आप इस वीडियो को अवश्य देखना, क्योंकि इसमें ना ऐसे क्वेश्चन हैं जो आने वाले सभी एग्जाम के लिए उपयोगी है। तो देखिए वीडियो को लास्ट क्वेश्चन तक देखना और इसे Share भी कर देना। और अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो चैनल को Subscribe कर लेना और बेल आइकॉन के बटन को दबा लेना ताकि हम कोई भी वीडियो डालें तो उसका नोटिफिकेशन आप तक आता रहे। तो देखिए फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में भी आपके लिए Mock Test रहेगा, तो आप अपना टेस्ट लगाना और देखना कि आप 25 में से क्या 20 सही कर सकते हैं। और देखिए जो सही कर सकते हैं वो ईमानदारी से कमेंट करके बताना। तो चलिए देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। तो देखिए पहला क्वेश्चन है, हरियाणा में एस्कॉर्ट ट्रैक्टरों का निर्माण कहाँ पर किया जाता है? तो देखिए इसका तो आंसर दिख ही रहा है, हरियाणा में जो एस्कॉर्ट ट्रैक्टर है इनका निर्माण किया जाता है, ये किया जाता है फरीदाबाद में। इसमें ऑप्शन ए सही है। और देखिए फरीदाबाद को औद्योगिक नगरी के नाम से भी जाना जाता है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, प्राचीन कुनिंद निंद गणराज्य कहाँ पर स्थित है? तो देखिए प्राचीन कुनिंद निंद गणराज्य है ये स्थित है अंबाला में। इसमें ऑप्शन डी सही है। अगला क्वेश्चन है, घग्गर और यमुना द्वारा निर्मित एलुवियम मिट्टी हरियाणा के किस जिले में पाई जाती है? तो देखिए घग्गर और यमुना के द्वारा निर्मित एलुवियम जो मिट्टी है ये पाई जाती है जींद डिस्ट्रिक्ट में। इसमें ऑप्शन बी सही है। अगला क्वेश्चन है, गागरवाला, मनोकामना वाला, तोरा वाला नामक तीन प्रसिद्ध मंदिर कहाँ पर है? तो देखिए गागरवाला है, मनोकामना वाला और तोरा वाला जो प्रसिद्ध ये तीन मंदिर हैं, ये मंदिर है यमुना नगर में। इसमें ऑप्शन ए सही है। और देखिए इसको पेपर सिटी के नाम से भी जाना जाता है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, प्रसिद्ध चिट्ठा मंदिर कितने वर्ष पुराना है? तो देखिए जो प्रसिद्ध चिट्ठा मंदिर है ये मंदिर है 70 वर्ष पुराना। इसमें ऑप्शन बी सही है। अगला क्वेश्चन है, रेवाड़ी के शासक तेजपाल की हत्या किसके द्वारा की गई? तो देखिए रेवाड़ी के जो शासक हैं तेजपाल, इसकी हत्या किसके द्वारा की गई? तो ये की गई है कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा। इसमें ऑप्शन ए सही है। और देखिए कुतुबुद्दीन ऐबक का शासन देखा जाए कब से कब तक रहा, तो ये 1206 से और 1210 तक रहा, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और देखिए 1210 में ना इसकी मृत्यु हो जाती है, जो कि चौगान खेलते वक्त ये घोड़े से गिर जाते हैं और तब इसकी मृत्यु हो जाती है।
अगला क्वेश्चन है, प्रसिद्ध हरियाणवी गायिका मधु शर्मा का संबंध किस क्षेत्र से है? तो देखिए प्रसिद्ध हरियाणवी गायिका है मधु शर्मा, इसका जो संबंध है ये है पेहवा से। इसमें ऑप्शन बी सही है। अगला क्वेश्चन है, दौलतपुर का किला कहाँ पर है? तो देखिए दौलतपुर का जो किला है ये किला है कुरुक्षेत्र में। इसमें ऑप्शन डी सही है। अगला क्वेश्चन है, भक्त पूरनमल का मेला कहाँ पर लगता है? तो देखिए भक्त पूरनमल का जो मेला है ये मेला लगता है गुरुग्राम में। इसमें ऑप्शन बी सही है। और देखिए गुरुग्राम में भी ना कासन गांव है, वहां पर ये मेला लगता है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय विचारधारा की जन्म स्थली किसे कहते हैं? तो देखिए भारतीय विचारधारा की जो जन्म स्थली है ये कहते हैं कुरुक्षेत्र को। इसमें ऑप्शन डी सही है। अगला क्वेश्चन है, पुरानी कार रैली का आयोजन किसके द्वारा करवाया गया था? तो देखिए सबसे पहले पुरानी कार रैली का आयोजन किसके द्वारा करवाया गया ये देखना है। तो ये करवाया गया है स्टेट ग्रुप्स के द्वारा। इसमें ऑप्शन ए सही है। अगला क्वेश्चन है, भार्गव समुदाय का सबसे बड़ा मेला कहाँ पर लगता है? तो देखिए भार्गव समुदाय है, इसका जो मेला लगता है ये लगता है ढोसी की पहाड़ी पर। इसमें ऑप्शन ए सही है। और देखिए ये जो ढोसी की पहाड़ी है ना, है ना ये अरावली की पहाड़ियों की सबसे ऊंची चोटी है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और देखिए ये है कहाँ पर, तो ये है महेंद्रगढ़ जिले में और कुलताजपुर है वहाँ पर है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। महेंद्रगढ़ जिले में कुलताजपुर है, वहाँ पर है ढोसी की पहाड़ी। और देखिए करहो की चोटी ये है शिवालिक की पहाड़ियों की सबसे ऊंची चोटी, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और करहो की चोटी है, इसकी ऊंचाई है 1514 मीटर, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा का प्रसिद्ध खेल विश्वविद्यालय कितनी लागत से बनाया जा रहा है? तो देखिए हरियाणा का जो पहला प्रसिद्ध खेल विश्वविद्यालय है ये बनाया जा रहा है 600 करोड़ की लागत से। इसमें ऑप्शन सी सही है। और देखिए ये बनाया कहाँ पर जा रहा है, तो ये है सोनीपत में। और सोनीपत में भी ना राई नामक एक जगह है, वहाँ पर ये बनाया जा रहा है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, स्वतंत्रता सेनानी चौधरी कृपाराम वैद्य लेखराम और रामजी लाल किस जिले से संबंध रखते हैं? तो देखिए स्वतंत्रता सेनानी है चौधरी कृपाराम और एक है वैद्य लेखराम, फिर है रामजी लाल, तो इन तीनों का संबंध है ये है हिसार से। इसमें ऑप्शन डी सही है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा प्रसिद्ध मंदिर हिसार में है?
तो देखिए इसमें देखना है कि ऐसा कौन सा मंदिर है जो कि हिसार में है और प्रसिद्ध मंदिर है। तो वह मंदिर है दुर्गा माता मंदिर। इसमें ऑप्शन बी सही है। अगला क्वेश्चन है, देवसर माता मंदिर कहाँ पर है? तो देखिए देवसर माता मंदिर देखा जाए कहाँ पर है तो ये मंदिर आएगा भिवानी में। इसमें ऑप्शन डी सही है। अगला क्वेश्चन है, एपीजे अब्दुल कलाम विज्ञान केंद्र की स्थापना कहाँ पर की गई है? तो देखिए एपीजे अब्दुल कलाम विज्ञान केंद्र है, इसकी स्थापना की गई है, ये की गई है हिसार में। इसमें ऑप्शन डी सही है। अगला क्वेश्चन है, कोविड नाइन्टीन बीमारी में अनाथ हुए बच्चों का सर्वे किसके द्वारा किया जाएगा? तो देखिए कोविड नाइन्टीन बीमारी में अनाथ हुए बच्चों का जो सर्वे है ये किया जाएगा शिक्षक के द्वारा। इसमें ऑप्शन ए सही है। अगला क्वेश्चन है, शेख मूसा की मजार कौन सी शताब्दी की है? तो देखिए शेख मूसा की मजार देखा जाए ये कौन सी शताब्दी की है तो ये है चौदहवीं शताब्दी की। इसमें ऑप्शन सी सही है। अगला क्वेश्चन है, रावण का मेला कहाँ पर लगता है? तो देखिए रावण का मेला देखा जाए कहाँ पर लगता है तो ये मेला लगता है मेवात में। इसमें ऑप्शन ए सही है। अगला क्वेश्चन है, माटिया का किला कहाँ पर है? तो देखिए माटिया का जो किला है ये किला है पलवल में। इसमें ऑप्शन डी सही है और इसे ना मोतियों का किला भी कहा जाता है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, सांस्कृतिक मेले का आयोजन कहाँ पर किया जाता है? तो देखिए सांस्कृतिक जो मेला है इस मेले का आयोजन तो ये किया जाता है बल्लभगढ़ में। इसमें ऑप्शन ए सही है। और देखिए बल्लभगढ़ देखा जाए कहाँ पर है तो ये है फरीदाबाद डिस्ट्रिक्ट में, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कस्बा हरियाणा का अरावली की तलहटी में है? तो देखिए इसमें देखना है कि कौन सा ऐसा कस्बा है जो हरियाणा का अरावली की तलहटी में है, तो वह कस्बा है वह है नगीना। इसमें ऑप्शन ए सही है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से राजस्थान के अलवर जिले के पास कौन सा हरियाणा का जिला है? तो देखिए राजस्थान के अलवर जिले के पास हरियाणा का जिला देखा जाए कौन सा है तो वह जिला आएगा मेवात। इसमें ऑप्शन बी सही है। अगला क्वेश्चन है, नहीं अगला क्वेश्चन नहीं है। तो देखिए फ्रेंड्स ये थी कि ये थी आज की हमारी वीडियो। ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करना, शेयर भी कर देना और इस वीडियो में आपका कितना स्कोर हुआ ये भी टाइप कर देना। तो देखिए थैंक यू.